Hello, good morning everyone. आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। मैं भी एकदम बढ़िया हूँ। आज फिर हम स्टार्ट कर रहे हैं एक नया टॉपिक, बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक, क्या business communication का Business Letter और मेमो फॉर्मेट। आप सभी जानते होंगे Business Letter और मेमो फॉर्मेट्स क्या होते हैं, उसके बारे में आज हम थोड़ा डिटेल में पढ़ेंगे। ये बहुत सारे आपको जगह पे मिलेगा, बीकॉम में तो है ही, बीकॉम के फर्स्ट ईयर में है ये, बीबीए में भी मिलेगा और बहुत सारे कोर्सेज में आगे आपको मिलेगा। भले ही थोड़ा शॉर्ट में मिले या वास्ट में मिले, लेकिन आपको मिलेगा ज़रूर। तो आज हम Business Letter और बिजनेस मेमो इतने अच्छे से प्रिपेयर कर लेंगे कि हमें लंबे समय तक याद रहे। अगर बीकॉम के बच्चे इसको देख रहे हैं तो उनको अपनी मास्टर डिग्री तक याद रहे, अगर मास्टर डिग्री वाले बच्चे भी देख रहे हैं तो उनको अपने थ्रू लाइफ तक याद रहे कि Business Letter क्या होता है। जो भी इस चैनल पर नए हैं वो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें और इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का नया topic, business letter and memo format. Business letter और मेमो फॉर्मेट क्या होता है, पहले तो हम समझेंगे Business Letter क्या होता है। बच्चों देखो, समय बहुत हमारे पास लिमिटेड होता है, इसलिए हम शॉर्ट में अच्छा कंटेंट आपको प्रोवाइड कराते हैं। तो Business Letter, बिजनेस आपको पता है क्या होता है, मैं अपनी पुरानी वीडियोस में बता चुका हूँ। जो बच्चे यहाँ पे नए हैं, जो अभी इस वीडियो को देख रहे हैं, मैं अपना ये जो डिस्क्रिप्शन है वो इसके नीचे डाल दूंगा वो लिंक, आप उस पर जाएंगे तो आपको मेरे सारे लेक्चर जो भी मैंने business communication पे बनाए हैं वो आपको दिख जाएंगे। तो आपको वहाँ पे जाकर के सारी वीडियोस जब आप थ्रू चैनल देखेंगे तब आपको पता चल जाएगा कि बिजनेस क्या है। तो बिजनेस आप सबको पता है, जो हमारे पुराने व्यूअर्स हैं, पुराने सब्सक्राइबर्स हैं, जो हमारे सपोर्टर्स हैं। अब हम बात करते हैं Business Letter. फिर भी एक फटाफट से नए बच्चों के लिए बता देता हूँ, बिजनेस जहाँ पे हम डील करते हैं गुड्स एंड सर्विसेज को प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन के लिए, ठीक है, वो बिजनेस होता है। शॉर्ट में बता दिया। अब आप इसको डिटेल में जानना चाहते हैं तो हमारी पुरानी वीडियो देख लीजिए। Business Letter, Business Letter वो होता है लेटर जिसमें बिजनेस अफेयर्स से रिलेटेड बात लिखी हो। क्लियर? जैसे कि आजकल तो ईमेल, फैक्स ये सब चलते हैं, व्हाट्सएप मैसेजेस चलते हैं और बहुत सारी चीज़ें चलती हैं, स्काइप ही चलता है और बहुत सारे अपने अपने सॉफ्टवेयर हैं। लेकिन पहले Business Letter लिखे जाते थे। आपने देखा होगा किसी को भी, आज भी अगर हम अपने government departments में जाते हैं, हमें किसी भी काम के लिए लेटर लिखना पड़ता है, चाहे हमें बैंक में जाकर के पासबुक इशू करानी हो, चाहे बैंक में जाकर के अपनी एफडी मैच्योर करवानी हो, चाहे हमें बैंक में जाकर के अपना कोई चेकबुक इशू करानी, कुछ भी कराना हो, पोस्ट ऑफिस जाना हो, हम सबको एक लेटर लिखना पड़ता है। अब देखिए, business letter, letter written for business affair is known as business letter. Simple सी बात है, जो लेटर का कंटेंट बिजनेस अफेयर्स से रिलेटेड होगा उसे हम Business Letter करेंगे। मतलब कि Business Letter में व्यापार से संबंधित अगर कोई कंटेंट लिखा है तो उसे हम Business Letter कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं एक रिटेल शॉप खोली है, फॉर एग्जाम्पल एक रिटेल शॉप खोली है, ग्रॉसरी की शॉप खोली है मैंने एक, और उसमें मुझे पतंजलि के प्रोडक्ट रखने हैं। तो जो पतंजलि के डिस्ट्रीब्यूटर हैं मैं उनको एक लेटर लिखूंगा कि भाई मुझे पतंजलि के इतने फेस वॉश, इतने साबुन, इतने कुकिंग ऑयल, इतना उसका ये जो भी उसका मटेरियल है वो मुझे चाहिए। तो अपने Business Letter में मैं फॉर्मली उसको ये सब चीज़ लिख के, रिक्वायरमेंट लिख करके बात करूंगा। या फिर दूसरी चीज़, अगर मैं डिस्ट्रीब्यूटर बनना चाहता हूँ, अगर मुझे पतंजलि की डिस्ट्रीब्यूटरशिप लेनी है, तो मैं उनसे व्यापार से रिलेटेड उनको लेटर लिखूंगा। क्या लिखूंगा? फॉर एग्जांपल, मैं नितिन शर्मा मेरठ से आपकी डिस्ट्रीब्यूटरशिप लेने के लिए इंटरेस्टेड हूँ, तो आप अपना जो भी मतलब है आप कोटेशन आप मुझे बताइए कि आपको क्या क्या रिक्वायरमेंट होगा, उसमें क्या क्या चीज़ें आपको चाहिए। जैसे कि मेरे हिसाब से जब हम डिस्ट्रीब्यूटरशिप लेते हैं तो कंपनी की पॉलिसीज़ हमें फॉलो करनी पड़ती हैं, जैसे हमें हमारा इतना बड़ा गोडाउन होना चाहिए, इतने employees होने चाहिए, कम से कम 2 अकाउंटेंट होने चाहिए, मार्केटिंग के लिए हमारी क्या स्ट्रैटेजीज़ हैं बीइंग अ डिस्ट्रीब्यूटर, वो हमें कंपनीज़ को इन्फॉर्म करनी पड़ती हैं। तो मतलब अपनी सारी चीज़, हम क्या कैपिटल लगाएंगे, कितने का माल पहली बार में ख़रीदेंगे और कस्टमर को कैसे हम प्रोवाइड कराएंगे, हमारे एरिया में कोई और डिस्ट्रीब्यूटर है उस सेम कंपनी का या नहीं, क्योंकि सेम एरिया में डिस्ट्रीब्यूटरशिप नहीं मिलती है। तो इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए, उनको बताते हुए, उनको इन्फॉर्म करते हुए हम अपना प्रपोजल उनको भेजेंगे। If they are accepting तो हमें हमारी डिस्ट्रीब्यूटरशिप मिल जाएगी। तो ये जो हमने उनको लेटर लिखा, ये क्या हुआ बच्चों? ये हुआ Business Letter. क्लियर है? जिसको नहीं समझ में आया हो प्लीज़ आप हमें कमेंट्स कीजिए, और अगर आप ये वीडियो फेसबुक या इंस्टा पे देख रहे हैं तो उस चैनल को भी, फेसबुक पेज को भी हमारे लाइक कीजिए। That's really motivate us to make more videos for our student. अब नेक्स्ट करते हैं हम इसकी एक बढ़िया सी definition. It is an important part of business communication. It is an important part. देखो, हो सकता है मेरी राइटिंग बहुत बच्चों को समझ में ना आए, इसीलिए मैं धीरे धीरे करके बोलता हूं ताकि आप अपने रफ पेपर पे, अपनी रफ कॉपी पे जो नोट्स बना रहे हैं बच्चे वो लिख लें। It is an important part of business communication. ये business communication का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, business communication का। अब जो बच्चे नए वो पूछेंगे सर आपने हमें business communication नहीं बताया, तो बच्चों आप हमारे लिंक पे जाए, पुरानी वीडियोस देखें, आपको बहुत अच्छे से पता चल जाएगा business communication क्या होता है, वर्बल नॉन वर्बल कम्युनिकेशन क्या होता है, पैरा language क्या होता है, उसके लिमिटेशंस क्या होते हैं, इंपॉर्टेंस क्या होते हैं, करैक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं, टेक्निक्स क्या होती हैं, जो हम पेपर में अपना आंसर राइट करते हैं वो आपको सब मिलेगा उसमें। It is an important, it is मतलब, इट का मतलब होगा यहाँ पे Business Letter, बोले तो BL। Business letter is an important part of business communication. ये business communication का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, as they are most economic and effective way. ये बहुत economic और इफेक्टिव वे है। economic मतलब ठीक उसमें हो जाता है भाई। देखो अगर आप ईमेल भेज रहे हो, आपको नेट वेट लगवाना पड़ेगा, प्रॉपर सिस्टम वगैरह ये वो।
Economic business letter को कैसे कहेंगे भाई? आपने कागज उठाया, एक पेन उठाया, अपनी बात लिखी फॉर्मल वेज में और आपने उसको कोरियर कर दिया, सिंपल। ठीक है, तो ये एक इकोनॉमिक हो गया। आपका कोरियर मोस्टली 100 रुपये में चला जाएगा, अगर बॉम्बे भी भेज रहे हो आप तो 100 रुपये में आपका कोरियर आराम से चला जाएगा। और अगर आप ईमेल भेजोगे तो उसके लिए आपको नेट लगवाना पड़ेगा, जिसको आपको 700 रुपये देना पड़ेगा एयरटेल का अगर आप लगवाओगे तो। एक एग्जाम्पल दिया है मैंने आपको, ठीक है। तो इकोनॉमिक वे है, बहुत इफेक्टिव वे है, क्लियर हो गया। Effective way of retaining information, clear. In the modern world of technology advancement there are many modern ways of communication. Modern world में, मॉडर्न वर्ल्ड कौन सा हो गया? आज का दौर। आज के दौर में जो आपकी ये है एडवांस टेक्नोलॉजी है, उसमें बहुत सारे तरीके के कम्युनिकेशन करने के आ गए, जैसे फैक्स आ गया, ईमेल आ गया और बहुत सारे कुछ आ गया। आपको व्हाट्सएप पे भी आप मैसेज भेज देते हो आजकल तो, ठीक है। Yet the importance of letter remain there, लेकिन जो इंपॉर्टेंस है Business Letter की वो आज भी कहीं ना कहीं है। आज भी आप देखते होंगे ईमेल के साथ साथ कोरियर भी जाता है, ठीक है, बिल्कुल आता है कोरियर। जैसे कि आपने देखा होगा कि अगर आप अपना कहीं रजिस्ट्रेशन वगैरह कराते हैं, कुछ कराते हैं, कुछ भी आप इनकम टैक्स का ले लो, सबसे बड़ी बात, आप इनकम टैक्स सब भरते होंगे, जो नहीं भी भरते वो बच्चे भी सुन लें, उनको भी नॉलेज मिल जाएगी। जब आप इनकम टैक्स भरते हैं तो इनकम टैक्स भरते हुए आप जो अपने सीए या आपके जो भी लॉयर होते हैं, इनकम टैक्स कंसल्टेंट, आप उनको अपना डेटा देते हैं पूरा कि आपकी क्या इनकम कैसे है। आप उनको करने के बाद, सारा चीज़ करने के बाद, अगर इनकम टैक्स से, आयकर विभाग से कोई भी इंक्वायरी जनरेट होती है तो आपको वो सारे डॉक्यूमेंट विद कवरिंग लेटर आपको अटेस्ट करके उनको भेजने होते हैं। अटेस्ट बोले तो अटेस्ट बोल लो, एनक्लोज बोल लो, both are the same word. देखो, बीकॉम के बच्चे हो, बीबीए के बच्चे हो, मैनेजमेंट स्टूडेंट हो, आपको ये टर्म बहुत सूट करती है। कौन सी? ये लिख रहा हूं, enclosed, attest. Whenever you are sitting for the interview and interviewer will ask about these terms and you are not familiar with that, then it's provide and it's implies a bad impression of yours. So it's very mandate and very important to learn all those terms which is really related to the business communication and the management courses. अब इस चीज़ को मैं हिंदी में भी बताऊं, ये टर्म्स बहुत फैमिलियर आपको होनी चाहिए। फैमिलियर मतलब आपको ये जानकारी में होनी चाहिए। अगर कल को आप इंटरव्यू में बैठते हैं और ईमेल करने को आपको इंटरव्यू में एचआर बोलता है, क्योंकि कभी कभी टेक्निकल में एचआर कुछ भी पूछ लेता है कि ठीक है आप इस चीज़ की ईमेल का ड्राफ्ट करके दिखाइए, और अगर आप ये वर्ड्स नहीं यूज़ करते हैं या फिर उसने या किसी और ने आपको ये वर्ड्स बोले और आप इसका समझ नहीं पाए, तो ये आपका इंप्रेशन ख़राब कर सकते हैं, क्योंकि ये बेसिक है और डैम श्योर ग्रेजुएशन के बच्चों को नहीं पता होता। कोई बात नहीं, किसी को भी नहीं पता होता, मैंने भी आकर के अपने टाइम में सीखा था, अब भी सीख रहा हूँ, तो आपको भी अब ये लर्न करना है। तो ये सब जो टर्म्स होती हैं ये सीखा करो, क्लियर।
ये हो गया। It help the businessman to build the new relation, it help the businessman to build new relation and maintain the existing relations. इसका क्या मतलब हुआ? ये मदद करता है businessman का कि वो एक नए रिलेशंस बनाए और जो उसके ऑलरेडी रिलेशंस बने हुए हैं उनको एग्जिस्टेंस में लेकर आए। देखो भाई, मैं बिल्कुल क्लियर टू कट बात बताऊं, Business Letter लिखते समय होता क्या है, आप अपनी चीज को डिटेल में लिख देते हो लेटर पे। क्लियर? आपकी जो भी रिक्वायरमेंट होती है आप उसमें लिख देते हो। नहीं तो बहुत सारे चीज़ें ऐसी होती है जिसमें I think word limit भी होती है, और लेटर पढ़ने में और ईमेल पढ़ने में बहुत अंतर होता है। क्या अंतर होता है? आप ईमेल पढ़ रहे हो, कंटेंट पढ़ रहे हो, ठीक है, लेकिन ज़्यादातर लोग आज भी लेटर पढ़ना बहुत सुटेबल समझते हैं। क्लियर? और लेटर किसी को कोरियर जब आप करते हो तो जब उसे लेटर आपका रिसीव होता है तो ये इम्प्लाइज भी करता है कि वो चीज़ जो आपने कंटेंट में लिखी है वो कितनी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। ठीक है, तो वो उसको अच्छे से ग्रो थ्रू करके आपको उसका रिप्लाई बना के देगा। ठीक है, जैसे कि आपने सुना भी होगा Business Letter में लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस भी होता है। इसमें तो I think है नहीं, लेकिन मैं फिर भी आपको इसके बारे में थोड़ा बता दूं। हो सकता है बहुत लोगों की टेक्स्ट बुक में इसके बारे में मेंशन हो, तो वो कंफ्यूज बिल्कुल भी मत होना। ये हेडिंग्स हमारी टेक्स्ट बुक के अकॉर्डिंग है, लेकिन अगर आप इनको हेडिंग्स भी और ये डेफिनेशन भी लिखोगे तो आपका आंसर गलत नहीं होने वाला है। तो आप उसमें क्या होता है, लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस और डिक्लाइन, मतलब आप उस लेटर को एक्सेप्ट कर रहे हैं, डिक्लाइन कर रहे हैं। क्लियर हो गया? ठीक है, अब हम किसके बारे में बात करेंगे? अब हम बात करेंगे इसके एलिमेंट्स के बारे में। तो गाइस अब हम कंटिन्यू करते हैं essential element of business letter पे। आइए फटाफट से देख लीजिए। क्लियर? अभी हम इसके एलिमेंट्स को पढ़ेंगे। फर्स्ट एलिमेंट होता है हमारा, सेकंड एलिमेंट होता है, थर्ड एलिमेंट होता है, ओह सॉरी मैं बोलना भूल गया गाइस। तो आप अगर जो बच्चे लिख रहे हैं, नोट्स बना रहे हैं, वो लिख लीजिए। Essential of business letter, first है राइट नेचुरली, सेकंड है take care of language, third है courtesy, COURTESY। Clear? Fourth होता है हमारा कंप्लीटनेस, फिफ्थ होता है हमारा परसुएशन, सिक्स्थ होता है हमारा Conversation style. ठीक है, फटाफट लिख लीजिए, फिर उसके बाद हम स्टार्ट करते हैं। Element of business letter, first element होता है, टोटल 6 एलिमेंट है। राइट नेचुरली, देखो भाई राइट नेचुरली इस डेफिनेशन को कैसे डिफाइन करेंगे। जो भी आप अपना कंटेंट लिख रहे हैं, अपने कंटेंट को बिल्कुल परफेक्टली लिखिए, डिटेल में लिखिए, अच्छे से लिखिए, नेचुरली लिखिए। जैसे कि मैंने आपको अपनी पिछली वीडियो में भी बताया था कि रिटन जब हम कुछ करते हैं, रिटन language बहुत डिफरेंट होती है as compare to verbally. Verbally हम आपसे कह देते हैं कि जैसे मैंने आपसे ये कहा था, ठीक है, या आपने मुझसे ये कहा था इस काम को करने के लिए, हम हिंदी में बात कह देते हैं। अगर हम इसको रिटर्न में लिखेंगे तो हम इसको कैसे लिखेंगे, this is suggested by your good self. Clear? तो language में एक पोलाइटनेस होनी चाहिए, कंप्लीटनेस होनी चाहिए, जो कि हम इसमें पढ़ेंगे भी, और एक हमारी जो टोन है वो कर्टेसी वाली होनी चाहिए। क्लियर? अभी सब सारी हेडिंग हम क्लियर करेंगे। तो इसमें आपका आ गया राइट नेचुरली, डिटेल में अपने कंटेंट को अच्छे से लिखो। टेक केयर ऑफ language मतलब आप अपनी भाषा का बिल्कुल सही इस्तेमाल करें, पोलाइटनेस रखें, और जो आपका टोन होता है, वॉइस मतलब बोलोगे तो नहीं, वॉइस मतलब जो आपका इसमें टोन होता है लिखने का, वो बिल्कुल तरीके से लिखें। अभी मैंने आपको टोन वाली बात बताई है, अब आप कहोगे कि अभी हम Business Letter लिख रहे हैं तो इसमें टोन की क्या बात आ गई। देखो क्या होता है, कई बार हम Business Letter लिखते हैं, कोई भी लेटर लिखते हैं, तो हम उसमें ये जो एथिक्स होते हैं वो भूल जाते हैं। कैसे भाई, हमें सामने वाले को कैसे ग्रीट करना है, आप जिसको एड्रेस कर रहे हो, जैसे टू the managing director या एमडी जो भी होगा, सीईओ होगा, या जो भी आपका सेल्स सीनियर होगा, सेल्स हेड होगा, आप उसको लिख रहे हो to the sales executive the Patanjali private limited, ऐसे ऐसे करके, तो आप उनको एड्रेस कर रहे हो, मतलब आप एक इंस्टीट्यूशन, आप एक ऑर्गेनाइजेशन को एड्रेस कर रहे हो। तो आप जब एक ऑर्गेनाइजेशन को एड्रेस कर रहे हो तो आपको फॉर्मली उनसे बात करनी है रिटन मोड से। क्लियर? कर्टसी आपको पता है, कर्टसी के साथ आपको उन्हें डील करना है। कंप्लीटनेस, मैसेज आपका बिल्कुल कंप्लीट होनी चाहिए, डिटेल आपकी बिल्कुल कंप्लीट होनी चाहिए। एक चीज़ याद रखना, Business Letter आप एक बार अगर किसी को कोरियर कर रहे हैं, भेज रहे हैं, तो उसमें अगर आपकी ये सब चीज़ें नहीं हैं, एलिमेंट्स नहीं हैं, तो हो सकता है आपने जिस बिजनेस को बढ़ाने के लिए बात की है या जिस बिजनेस को अफेयर्स चलाने के लिए आपने बात की है, हो सकता है वो ना हो पाए। भाई एक ही मौका मिलेगा आपको, अगर आप किसी को भेज रहे हैं ऑफर या अपना प्रपोजल भेज रहे हैं और वो बंदा उसको ना एक्सेप्ट करे, जस्ट because क्योंकि उसको मैसेज कंप्लीट नहीं मिला, या आप जो कहना चाह रहे थे उसको समझ नहीं आया, या फिर आपकी टोन में दिक्कत, या आपकी language ही उसको समझ नहीं आई। भाई अब मैं आपको एक बहुत सिंपल सा एग्जाम्पल दे दूं।
अगर आप फॉर एग्जांपल सिंपल भाषा में लिख रहे हैं, हिंदी की बात कर लेते हैं, हिंदी में भी जैसे बोलते हैं कि मेरे साथ, और अगर आप हमारे बड़ौत एरिया में चल जाओ कहेंगे मेरे गैल, तो इसमें भी डिफरेंस आ जाता है। हो सकता है उसको वर्ड ही समझना है। पंजाबी की बात कर लो, मेरे नाल चल, मतलब जो भी होता है, और हिंदी में आप बोल रहे हो मेरे साथ चल, तो डिफरेंस का हो सकता है तीसरा आदमी नाल को नहीं समझ पाया, साथ को समझ गया, साथ को नहीं समझ पाया, नाल को समझ गया। ठीक है, तो आपको language का भी प्रॉपर ध्यान रखना है कि वो आदमी आपकी language को समझ पा रहा भी है या नहीं। क्लियर। अब जैसे कि अगर हम उत्तर प्रदेश में रहते हैं और हमें मलयालम, कन्नड़, तेलुगु नहीं आती, अगर वो हमें तेलुगु में लेटर भेजेगा तो we are not going to understand that letter because we are not familiar with that language, it's quite obvious for all of us. तो ये हो गया आपका कंप्लीटनेस, तो आपका मैसेज कंप्लीट भी होना चाहिए। परसुएशन, आप जब परसुएट करते हैं उसको अपना ऑफर प्रपोजल देने के लिए, उस चीज़ की बात कही है। क्लियर। कॉन्वर्जेशन स्टाइल सबको पता है, बिजनेस में, मैनेजमेंट में, मार्केटिंग में आपका कॉन्वर्जेशन स्टाइल बहुत matter करता है। आप किस तरीके से लोगों से कम्युनिकेट करते हैं, किस तरीके से कस्टमर से रिलेशन बनाते हैं, ये सब चीज़ें आपको बहुत matter करती हैं। तो आपका कम्युनिकेशन स्टाइल बहुत डिफरेंट होना चाहिए, बहुत कॉन्फिडेंट होना चाहिए। आप लोगों ने नोटिस किया होगा जितने भी मोटिवेशनल स्पीकर्स होते हैं उनके पास बहुत अच्छा एटीट्यूड होता है कम्युनिकेशन का। तो वो एटीट्यूड आपको अपने अंदर भी बिल्ड करना है अगर आपको अच्छे से सक्सेस करना है लाइफ में। Because बहुत सारे लोग होते हैं जो सेल्स मार्केटिंग में भी आगे जा कर के लगते हैं, या जो HR बनते हैं, या जो फाइनेंस में जाते हैं, कहीं भी जाते हैं, भाई आपके पास quiry तो कहीं ना कहीं से आएगी। अगर आप सेल्स में काम कर रहे हैं तो सेल्स वाले आपसे quiry करेंगे, अगर आप टैक्सेशन फाइनेंस से बात कर रहे हैं तो टैक्सेशन फाइनेंस वाले आपसे बात करेंगे, भाई इस पे कितना टैक्स, कैसा टैक्स, quiry कहीं से भी आ सकती है। तो आपको वर्बल और या फिर नॉन वर्बल आपको उसका रिप्लाई तो करना पड़ेगा। तो आप पे दोनों कम्युनिकेशन का स्टाइल अच्छा होना चाहिए, verbal as well as non verbal. आप लोगों ने देखा होगा कभी भी आप जॉब के एडवर्टीजमेंट देखते हैं तो उसमें मेंशन होता है कि उनको क्या स्किल्स चाहिए, ग्रेजुएशन वगैरह ये सब नॉर्मल है, कि good in written and verbal skills, मतलब लिखने की और बात करने की जो स्किल्स है वो अच्छी हो। क्लियर। ऐसा भी ना हो कि वो फ़ोन पे तो बड़ा अच्छे से बात कर रहा है लेकिन ईमेल ड्राफ्ट नहीं कर पा रहा। ऐसा भी ना हो कि वो ईमेल की language बहुत धांसू लिखता है लेकिन उसको फ़ोन पे बात करनी नहीं आ रही कस्टमर से। ठीक है, तो ये सब चीज़ें आपकी होती हैं एलिमेंट में। आप जब लेटर लिखते हो, ये क्या है, Business Letter लिखते हुए। ठीक है, अब मैं आपको इसका फॉर्मेट सिखाऊंगा। तो गाइज अब हम Business Letter का फॉर्मेट देखते हैं। टू the XYZ limited, जिसको भी भेज रहे हैं, Delhi road, New Delhi. Clear. Subject लिखेंगे, कुछ भी सब्जेक्ट बना लेते हैं, जैसे कि हम डिस्ट्रीब्यूटरशिप के लिए quiry कर रहे हैं तो उसके लिए लिख लेते हैं Query for distributionship of Patanjali product. अब आप इसमें इतना भी लिख सकते थे query for distributorship, Patanjali product ना भी लिखते तो चलता, क्योंकि आप पतंजलि को लिख रहे हो या किसी और XYZ को लिख रहे हो तो उसका भी हो जाएगा। सपोज करो यहाँ पे पतंजलि है, ठीक है, क्लियर हो गया। अब आप इसमें क्या लिखोगे, रेफरेंस। ये देखो रेफरेंस इंपॉर्टेंट तब होता है जैसे आपको कोई लेटर आया है। फॉर एग्जांपल अगर आपको इनकम टैक्स की तरफ से लेटर आया और आप उसके लिए भेज रहे हो, या फिर चलो बिजनेस, उसका इनकम टैक्स का छोड़ो, बिजनेस का ही सपोज करो आप पतंजलि हो और आपको किसी मेरठ के आदमी से या किसी बागपत के आदमी से लेटर आया डिस्ट्रीब्यूटरशिप का, तो और उसने अपने लेटर पे लेटर का नंबर डाल रखा है 14270 AE 2020, date है 1 अप्रैल 2020। क्लियर। तो अगर उसने नंबर डाल रखा है तो आप इसका रेफरेंस दोगे, क्या दोगे, letter number 14270 AE/2020 dated 1 April 20। Clear है। ये रेफरेंस तब देते हैं कि आप उसको बता रहे हो कि भैया जो आपने लेटर भेजा था इस तारीख को, लेटर नंबर ये, उसके रेफरेंस में हम बात करें। क्लियर। तो ये तब आएगा अगर आप किसी को पहले भेज रहे हो, आपको किसी का नहीं मिला, तब आप ये रेफरेंस नहीं लिखोगे। फिर आप लिखोगे सैल्यूटेशन। सैल्यूटेशन बोले तो रिस्पेक्टेड सर मैम, मैडम भी लिखोगे तो कोई बात नहीं, सर मैम कुछ भी लिख सकते हो, सर मैडम, ये हो गया आपका, ठीक है। अब रिस्पेक्टेड ही लिखोगे, डियर नहीं लिखोगे, लिख भी दोगे तो ऐसी कोई बड़ा इश्यू नहीं होता। अब आप इसमें कंटेंट लिखोगे। देखो भाई कंटेंट लिखने का भी एक स्टाइल होता है। क्या होता है, पहले तो आप इंट्रोड्यूस करोगे, इंट्रोडक्शन दोगे। किसका इंट्रोडक्शन दोगे, अपना दोगे, बिल्कुल सही, क्योंकि अभी आप वो नहीं कर रहे हो, अभी आपको डिस्ट्रीब्यूटरशिप चाहिए, तो अभी आप अपना इंट्रोडक्शन दोगे, क्या हो कैसे हो क्या आपको चाहिए, ठीक है। फिर आप उसका वो दोगे, क्या कहते हैं उसका, इलेबोरेशन, इलेबोरेट करोगे अपने उसको कि आप क्या चाहते हो, आपकी रिक्वायरमेंट्स क्या है, आप इसमें रिक्वायरमेंट भी लिख सकते हो, रिक्वायरमेंट, ठीक है। फिर इसका आप कंक्लूजन लिखोगे, कंक्लूजन लिख दिया भाई, कंक्लूजन लिख दिया। कंक्लूजन क्या होता है, आपका जो ऊपर का आपने लिखा है वो एग्जैक्ट होना चाहिए, मतलब आपका उसमें छोटी छोटी चीज़ में आपको सब चीज़ आ जानी चाहिए कंक्लूजन में, कि आपने पूरे लेटर में क्या कहा है तो आपको कंक्लूजन में समझ आ जानी चाहिए। क्लियर, एक शॉर्ट समरी कह सकते हो। उसके बाद आपका क्या होगा, अगर आप कोई एनक्लोज कर रहे हो, इनक्लोज कर रहे हो, क्या इनक्लोज कर रहे हो उसके पीछे अपना शॉप का रजिस्ट्री या इनकम टैक्स का जो ITR होता है वो, GST number के आपका जो पेपर मिलता है GST letter जिस पे आपका GST number address वेड्रेस लिखा होता है वो, तो आप उसमें लिख दोगे enclosed 0.1 GST, 2 copy of Aadhaar, 3 copy of PAN, self attested PAN, ये self attested Aadhaar. Self attested का मतलब होता है जिस आधार की कॉपी पे आप साइन करके देते हो या जिस पैन कार्ड की कॉपी पे आप साइन करके देते हो, ठीक है। उसके बाद आप इसमें क्या लिख दोगे, रिगार्ड्स, thank you, thank you के बाद thank you, best regards लिख सकते हो, या आप इसमें थैंकिंग you के बाद योर्स फेथफुली भी लिख सकते हो। अपना नाम डालोगे, सिग्नेचर करोगे, क्लियर, ठीक है। अब क्या होता है कभी कभी इसमें कभी कभी होता है आपके पास डिस्ट्रीब्यूटरशिप ऑलरेडी पतंजलि की है, लेकिन अब आप डिस्ट्रीब्यूटरशिप हिमालय की भी लेना चाह रहे हैं, तो कोई बात नहीं, देखते हैं इसमें आप इसमें क्या ऐड ऑन कर सकते हैं। आपने ही लिखा तो अब आप इंट्रोडक्शन में लिखोगे कि हमारे पास पतंजलि की ऑलरेडी है, बता दो, कोई ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं होती, बट मैं एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ आपको, ठीक है। इसका भी शायद कोई इशू होता है कि एक डिस्ट्रीब्यूटरशिप होने के बाद सेम गुड्स एंड सर्विसेज की दूसरी डिस्ट्रीब्यूटरशिप नहीं ली जा सकती, शायद से, I am not sure. तो एक एग्जाम्पल दिया मैंने आपको बस समझने के लिए, तो आप इंट्रोडक्शन में अपने इस बारे में बताओगे। देखो क्या होता है, कभी कभी हम अपनी प्रोफाइल को चमका के बताते हैं जिससे कि सामने वाला हमारे में इंटरेस्टेड हो, क्लियर। यही चीज़ होता है, सारा बिजनेस का यही खेल है। अगर आप अपने आप को ऊपर दिखा रहे हो तो लोग इंटरेस्टेड होंगे आपके साथ काम करने में, क्यों? क्योंकि एक फेथ कहीं ना कहीं जनरेट हो जाता है कि भाई ठीक है, पतंजलि की डिस्ट्रीब्यूटरशिप लेना आसान नहीं है, अच्छा प्रोडक्ट है, बहुत अच्छे लेवल पे उसकी रिसर्च वो होती है, चेकिंग होती है कि आपकी इनकम कितनी है, आपके पास गोडाउन है नहीं है, एम्प्लॉयज़ कितने हैं, वो ह्यूमन रिसोर्स आप पे क्या क्या है और आप क्या क्या एफिशिएंसी के साथ मार्केटिंग करेंगे, एरिया कितना बड़ा है, कहाँ कहाँ आप काम करेंगे, क्या क्या कॉन्टैक्ट है, कौन कौन डीलर है, ये सब चीज़ें चेक होती हैं, ठीक है। तो अगर आप अपने इंट्रोडक्शन में ये चीज़ लिखोगे तो कहीं ना कहीं हिमालय इसको पढ़ के देखेगा भाई वाह भाई वाह इंटरेस्टिंग है, तो वो कहीं ना कहीं आपके लेटर में इंटरेस्ट लेगा। तो इसीलिए आप इंट्रोडक्शन में वो चीज़ लिखोगे अगर आप ऑलरेडी हो, और नहीं है अगर आपके पास कोई डिस्ट्रीब्यूटरशिप पहले, तो आप उसके बारे में अपना लिख देंगे जो भी आपको लिखना होगा। थैंकिंग you, name और साइन, अगर आपके पास पहले है तो उसका पर्पस ये था आपको बताने का कि आप यहाँ साइन करके अपनी प्रोफाइल लिखोगे। जैसे क्या प्रोफाइल लिखोगे, सीनियर एडमिनिस्ट्रेटर, सीनियर HR या सीनियर मार्केटिंग सेल्स हेड, कुछ भी, ठीक है, जो भी आपकी प्रोफाइल होगी। तो बच्चों ये था आज हमारा Business Letter. अब हम बिजनेस मेमो को, ये जो हमारा मेमो फॉर्मेट है उसको कल कंटिन्यू करेंगे। और इस चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना और शेयर करना अपने दोस्तों के साथ मत भूलना। और दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट बात, हमारे पास कंप्लेंट आई है बच्चों की कि उनके पास वीडियो क्लियर नहीं आ रही है। तो आप देखेंगे आपके यूट्यूब के ऊपर जो 3 डॉट हैं, आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपको वो वीडियो क्लियर हो जाएगी। आप उस पर देख लेंगे एक बार, यूट्यूब के ऊपर जो आपके 3 डॉट्स हैं आपको उसमें मिल जाएगा ऑप्शन, आपकी वीडियो क्लियर हो जाएगी। क्लियर? तो आप इस चीज़ को कर लेना यार, जिसके में क्लियर आ रही है कोई दिक्कत ही नहीं, ठीक है। तो गाइस मैंने आपको बता दिया है आज Business Letter के बारे में, मेमो के बारे में हम कल देखेंगे।
फेसबुक पेज को लाइक करना, इंस्टा को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना गाइज। ये हमें और मुझे स्पेशली मेरी टीम को बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है काम करने के लिए, आप लोगों के लिए इंफॉर्मेटिव लेक्चर बनाने के लिए। तो प्लीज़ उसको लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। Thank you so much.